Welcome to Kisan machine. तो स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में आपके अपने चैनल Kisan Machine में। एग्रीकूट चेनसॉ मशीन ब्लेड है 22 इंच इसका। तो आज हम करने वाले हैं इसकी अनबॉक्सिंग और फिटिंग, और आपको बताएंगे कितना petrol लगता है इस मशीन में और कितना टूटी ऑयल डालना है और जो चैन में रनिंग करता है ऑयल वो कौन सा ऑयल डालना है, आपको मैं सब दिखाऊंगा। तो वीडियो को पूरा आप लास्ट तक देखते रहें, बहुत कुछ आप सीख सकते हैं। तो फटाफट से हम खोल के आपको दिखाते हैं किस तरह आपको चेनसॉ फिट करना है। ये देखिए, ये है चैन बार जो कि है 22 इंच का। अगर आपके पास नया चेनसॉ है या पुराना चेनसॉ है, कोई प्रॉब्लम आ रहा है, स्टार्टिंग प्रॉब्लम आ रहा है, या आपका चैन में ऑयल रनिंग नहीं कर रहा है, या मशीन बिल्कुल स्टार्ट ही नहीं हो रहा है, तो आप हमें नीचे कमेंट करके बताएं आपके मशीन में क्या प्रॉब्लम आ रहा है। तो चलिए देखते हैं इस बैग में हमको क्या-क्या मिलने वाला है। तो ये हमारे पास है स्क्रू ड्राइवर, और ये हमको और भी मिल जाएगा। ये है प्लग रेंज जो कि प्लग खोलने में काम आता है, और ये दो, दो एलेंकी मिल जाएगा। और इसके बाद आपको एक शार्पनर मिल जाता है जो कि ब्लेड धार करने में काफ़ी मदद होता है। और ये डेंटल हो जाएगा जो कि चैन का जो साइड में लगता है, ये आपको समझिए एक गार्ड जैसा है। चलिए बैग को हम रख देते हैं। ये हो गया चैन, और ये हो गया एक बोतल जो कि तेल नापने में काम आता है, हाफ लीटर का है ये। अब हम निकाल लेंगे मशीन को बाहर, और बाहर निकाल के अब हम आपको दिखाएंगे कैसे कैसे कहाँ पर क्या-क्या लगने वाला है। तो जैसा कि देख रहे हैं, ये है एग्रीकूट का चेनसॉ। तो सारा एसेसरीज हमने बाहर निकाल दिया है। अब हम चैन को फिट करेंगे। तो इससे पहले सबसे पहले हम एक डेंटल गार्ड जो है उसको अच्छे से टाइट कर लेंगे दो एलेंकी बोल्ट से। सबसे पहले हम इसी डेंटल गार्ड को टाइट कर लेंगे। इसे हम एकदम फुल टाइट कर देंगे, ये ढीला नहीं होना चाहिए। और इसके बाद हम लगा लेंगे बार को। अब हम लगा लेंगे चैन को। चैन को जब भी आप लगाएं, चैन लगाने से पहले आप देख लें सीधा उल्टा कौन है। तो आप देख रहे हैं ये साइड धार है, स्क्रू ड्राइवर से मैं दिखा रहा हूँ आपको। आगे के साइड आपको धार वाले दाता को रखना है, और आपको ये दिख रहा होगा पीछे वाला, ये धार नहीं होता है, ये आपका पीछे साइड रहेगा, बैक साइड।
अब हम चैन को फटाफट से लगा लेते हैं। बार में आप अच्छे से चैन को लगा लें घुमा घुमा कर। दाता इसका बिल्कुल अंदर की ओर होना चाहिए, ये बार में अच्छे तरह से बैठ जाना चाहिए पूरा। तो चैन जो है वो काफ़ी अच्छे से चैन बार में लग चुका है। अब हम चैन को देख लेंगे एक बार अच्छे से, स्पॉकेट में ये बैठा हुआ है, तो हमारा स्पॉकेट में बैठा हुआ है। तो अब हम लगा लेंगे लॉक को। तो ये जो कुंडी आप देख रहे हैं ये यहाँ जाकर कर लॉक हो जाता है। स्क्रू ड्राइवर से मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये जाकर यहाँ लॉक हो जाता है। और जब भी आप कवर को लगाएं तो हल्का सा बैठा लें, और जब भी ना बैठे तो आप हल्का हल्का इसको ढीला कर लें। और जब आप ढीला कर लेंगे तो ये आगे की साइड आ जाएगा। उसके बाद आप लगाएं। जब भी ये ढीला होकर लग जाएगा तो अंदर की ओर स्पॉकेट घुस जाएगा। और इसके बाद आप दोनों नट को हल्का हल्का फंसा लें। यहाँ पर आपको फुल टाइट नहीं करना है, थोड़ा फंसा कर और हल्का हल्का आप टाइट कर लें। फुल टाइट अभी आपको नहीं करना है। और इसके बाद चैन को हम घुमा कर देखेंगे, चैन हमारा बिल्कुल फ्री होना चाहिए। तो चैन हमारा बिल्कुल फ्री है, लेकिन थोड़ा सा चैन ढीला है, तो चैन को हम यहाँ पर टाइट कर लेंगे। हल्का सा प्ले होना चाहिए। तो एक बार और हम चैन को घुमा कर देख लेंगे तो चैन हमारा फ्री है, थोड़ा सा प्ले होना चाहिए। अब हम दोनों नट को फुल टाइट कर लेंगे। ये चैन हमारा अच्छे से टाइट हो चुका है। इसके बाद हम दोनों नट को फुल टाइट कर लेंगे। तो यहाँ पर अब हम आपको ऑयल डालेंगे। चैन में जो ऑयल लगता है वो हम डालेंगे इस टैंक में। और ये जो आपको टैंक दिख रहा है इसमें हम petrol डालेंगे। petrol के साथ हम टूटी ऑयल मिक्स करेंगे। कितना टूटी ऑयल डालना है अभी हम आपको दिखाएंगे। तो सबसे पहले हम चैन वाले ऑयल को डाल लेते हैं। तो यहाँ पर हम मशीन को थोड़ा पलट देंगे और पलटने के बाद हम आपको दिखा रहे हैं। यहाँ पर देखिए आप, सर्वो का ऑयल हम डालने वाले हैं इसमें ट्वेंटी डब्ल्यू फोर्टी। तो जब भी आप चैन में ऑयल डालें तो ये बिल्कुल नया डालें, आपको पुराना ऑयल नहीं डालना है, नहीं तो आपका चैन और चैन बार दोनों ख़राब हो सकता है। तो यहाँ पर ही हम 200 सौ एम एल डालने वाले हैं चैन। 200 एम एल का ये टंकी है, तो 200 एम एल का हम इसमें ऑयल डालने वाले हैं। तो जब भी आप ऑयल को डालें तो पूरा भर के ना डालें, पूरा फुल नहीं करना है आपको, थोड़ा सा खाली रहने देना है।
और ऑयल को हमने डाल दिया है यहाँ पर। अब यहाँ पर है हमारे पास टूटी ऑयल और हमारे पास है हाफ लीटर petrol. तो हाफ लीटर petrol में हम जब भी टूटी ऑयल डालेंगे 20 एम एल डालेंगे। और अगर आप एक लीटर petrol में टूटी ऑयल डाल रहे हैं तो आपको 40 एम एल डालना है, इसका आप ख़ास ध्यान रखें। अगर आप टूटी ऑयल सही से नहीं डालेंगे तो आपका रिंग पिस्टन बहुत जल्द ख़राब हो सकता है, स्क्रैच हो जाएगा। तो यहाँ पर देख रहे हैं आप 20 एम एल मैं petrol में डाल रहा हूँ टूटी ऑयल। और टूटी ऑयल जब भी आप डालें तो डालकर थोड़ा हाथों से हिला लें, हिलाकर मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद आप petrol टैंक में डालें। petrol डालने के बाद हम आपको स्टार्ट करके मशीन दिखाएंगे। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद ऑल वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप नोटिफिकेशन ऑन कर लें, ताकि हम जब भी कोई नई वीडियो डालें आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। चेनसॉ रिपेयरिंग का भी वीडियो आपको मिल जाएगा फुल डिटेल में, पार्ट वन पार्ट टू, और आपको एक और वीडियो मिलेगा वहाँ पर ट्विनिंग सेट करके आप किस तरह से मशीन को, अगर आपका मशीन स्टार्ट हो रहा है और अगर मशीन नहीं चल रहा है, केवल स्टार्ट हो रहा है और एस्केलेटर लेते ही मशीन बंद हो जा रहा है या पेड़ नहीं काट रहा है, तो इसके प्रति भी वीडियो है हमारे चैनल पर, आप देख सकते हैं, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और अगर आपके पास ब्रूस कटर है, घास काटने वाली मशीन, अगर वो भी स्टार्ट नहीं हो रहा है तो उसका भी बहुत सारा वीडियो हमारे चैनल पर मिल जाएगा। Two stroke brush cutter, four stroke brush cutter और अनबॉक्सिंग, रिव्यू सब कुछ हमारे चैनल पर आपको मिल जाएगा। आप एक बार जाकर चेक करें।